तिदे लिए चलते हैं आपको प्रधान मंत्री दर्णी दर्णी बोधी मन की बात कर रहे हैं आपको सुनवाते हैं क्या कुछ कह रहे हैं एक फोन कॉल से ही शुरू करते हैं आदर्णी प्रधान मंत्री जी मैं कोमल तिरपाथी मेरट से बोल रही हूं अठाइस तारिक को नेशनल साइंस टे है इंडिया की प्रोग्रेस और उसका ग्रोथ साइंस से पुरी तरह से जुड़ा हुआ है जितना ही हम इसमें रिसर्च और इनोवेशन करेंगे उतना ही हम आगे बढ़ेंगे और प्रॉस्पर करेंगे क्या आप हमारे युवाओं को मोटिवेट करने के लिए कुछ ऐसे शब्द कह सकते हैं जिससे की वो साइंचिफिक तरीके से अपनी सोच को आगे बढ़ाएं और हमारे देश को भी आगे बढ़ा सके हैं धन्यवाद आपके फोन कॉल के लिए बहुत बहुत धन्यवाद विज्ञान को लेकर धेर सारे प्रश्ण मेरे युवाद साथियों ने मिजवें पूछे हैं कुछ ने कुछ लिखते रहते हैं हमने देखा है कि समुद्र का रंग नीला न जराता है लेकिन हम अपने देनिक जीवन के अनुभवों से जानते हैं कि पानी का कोई रंग नहीं होता है क्या कभी हमने सोचा है कि नदी हो समंदर हो पानी रंगीन क्यों हो जाता है यही प्रश्ण उन्नी सो बीस के दश्रक में एक युवक के मन में आया था इसी प्रश्ण ने आधुनिक भारत के एक महान विज्ञानिक को जन्म दिया जब हम विज्ञान की बात करते हैं तो सबसे पहले भारत रत्न सरसीवी रमन का नाम हमारे सामने आता है उन्हें लाइट्स स्केटरिंग यानि प्रकास के प्रकिर्णन पर उत्कुस्ट कारे के लिए नॉबल परस्कात पुदान किया गया था उनकी एक खोज रमन इफेक के नाम से प्रसीद्ध है हम हर वर्ष 28 फरवरी को नेशनल साइंस दे मनाते हैं क्योंकि कहा जाता है कि इसी दिन उन्होंने लाइट्स केटरिंग की घटना की खोश की थी जिसके लिए उन्हें नॉबल पुरस्कार दिया गया इस देश ने विज्ञान के ख्षेत्रे में कई महान विज्ञानी को जन्म दिया है एक तरप महान गणितग्य, बहुधायन, भासकर, ब्रह्मगुप्त और आर्यभट की प्रमपरा रही है तो दूसरी तरप चिकित्सा के ख्षेत्र में सुसरुत और चरक हमारा गवरव है सर जगदिश चंद्र बोश और हर्गविन खुराना से लेकर सत्तेंद्रनाथ बोश जैसे वैज्ञानिक ये भारत का गवरव है सत्तेंद्रनाथ बोश के नाम पर तो फेमस पार्टिगल बोशन का नामकरण भी किया गया हाल ही मैं मुझे मुझे मुंबई में एक कारकम में सामिल होने का अवसर मिला वादवानी इंस्टिटुट अफ आर्टिफिशल इंटलिजेंस के उद्गाटन का विज्ञान के शेत्र में जो चमतकार हो रहे हैं उनके बारे में जानना बड़ा दिल्चस्प था आर्टिफिशल इंटलिजेंस के माध्यम से रोबोट्स बोट्स और स्पेसिफिक टास्क करने वाली मशीने बनाने में सहायता मिलती हैं आजकोल मशीने से अपने आपके इंटलिजेंस को और स्मार्ट बनाती जाती हैं इस टेक्नोलोजी का उपयोग गरीबों वन्चीतों या जरूरत मंदों का जीवन बहतर करने के काम आ सकता है आपीशल इंटलिजेंस के उस कारकम में मैंने वज्जानिक समुदाई से आगडरे किया कि दिव्यांग भाई और बहनों का जीवन सुगम बनाने के लिए किस तरह से आपिशल इंटलिजेंस से मदद मिल सकती है क्या हम Artificial Intelligence के माध्यम से प्रकृतिक अब्दाओं के बारे में बहतर अनुमान लगा सकते हैं किसानों को फसलों की प्रदावर को लेकर कोई सहायता कर सकते हैं क्या Artificial Intelligence स्वास्त सेवाओं के पहुंचकों आसान बनाने और आधोनिक तरीके से बिमारियों के इलाज में सहायक हो सकता है पिछले दिनों इजरायल के प्रदान माध्य के साथ मुझे गुजरात में एमदाबाद में I-Create के उस घाटन के लिए जाने का आउसर मिला था वहाँ एक नवजवान ने एक ऐसा डिजिटल इंस्ट्रुमेंट डेवलप के अवा बताया उसने कि जिसमें अगर कोई बोल नहीं सकता है तो उस इंस्ट्रुमेंट के माध्यम से अपनी बात लिखते ही वो वाईस में कनवर्ट होती है और आप वैसे ही समवाद कर सकते हैं जैसे की एक बोल सकने वाले व्यक्तिय के साथ आप करते हैं मैं समझता हूँ कि आप्टिफिशनल इंट्रिजन्स का उप्योग ऐसी कई विधाओं में हम कर सकते हैं साइंस एंट टेकनोलोजी वैल्यू नूट्रल होती हैं इनमें मुल्यों अपने आप नहीं होते हैं कोई भी मसीन वैसा ही कारे करेगी जैसा हम चाहेंगे लेकिन ये हमारे उपर निर्भर करता है कि हम मसीन से क्या काम लेना चाहते हैं यहां परमान्यमिय उदेश महत्वपुन हो जाता है विज्ञान का मानव मात्र के गरल्यान के लिए उपयोग, मानव जीवन की सरवोच्च उंचाईयों को छूने के लिए प्रयोग लाइट बल्ब का आविश्कार करने वाले थोमस आलवा एडिशन अपने प्रयोगों में कई बार असवर हो रहे एक बार उनसे जब इस बारे में पूछा गया, तो उन्होंने जवाब दिया, मैंने लाइट बल्ब नहीं बनाने के दस हजार तरीके खोजे हैं यानि एडिशन ने अपनी असवर्टाओं को भी अपनी शक्ति बना लिया संयोंग से सवभाग है कि आज मैं महर सी अर्विंदो की कर्म हुई मी औरोविलो में हूँ एक क्रांती कारी के रूप में उन्होंने ब्रिटिश शासन को चुनवती दी उनके खिलाब लड़ाए लड़ी, उनके शासन पर सवाल उठाए इसी प्रकार उन्होंने एक महान रशी के रूप में जीवन के हर पहलू के सामने सवाल रखा उत्तर खोज निकाला और मानवताव को रहा दिखाई सच्चाई को जानने के लिए बार बार प्रशन पुछने की भावना महत्पूर है वज्यानी खोज के पीछे की असल प्रेणा भी तो यही है तब तक चैन से नहीं बैठना चाहिए जब तक क्यों, क्या और कैसे जैसे प्रशनों का उत्तर नम मिल पाए नेस्नल साइंश डे के अवसर पर हमारे वज्यानी को, विज्यान से जुड़े सभी लोगों को मैं बधाई देता हूँ हमारी UAPD सत्य और ज्यान की खोज के लिए प्रेदित हो विज्यान की मदद से समाज की सेवा करने के लिए प्रेदित हो इसके लिए मेरी बहुत-बहुत शुपकामना है साथियों, क्राइसिस के समय, सेव्टी, डिजास्टर, इन सारे विश्यों पर मुझे बहुत-बहुत कुछ संदेश आते रहते हैं, लोग मुझे कुछ से कुछ लिखते रहते हैं पूने से सिमान रविंद्र सी ने नरेंद्र मोधी मोबाइल एप पर अपने कॉमेंट में आउक्क्यूपेशनल सेव्टी पर बात की हैं, उन्होंने लिखा है कि हमारे देश में फैक्टरीज और कंस्रक्शन साइट्स पर सेव्टी स्टांडर्ड उतने अच्छे नहीं है अगले चार मार्च को भारत का नेशनल सेव्टी डे है, तो प्रधाननती अपने मन की बात कारिकम में सेव्टी पर बात करें ताकि लोगों में सेव्टी को लेकर जागरुकता बढ़े जब हम पब्लिक सेव्टी की बात करते हैं, तो दो चीजें बहुत महत्वपुण होती है प्रोएक्टिवनेस और दूसरा है प्रिपैडनेस सेव्टी दो प्रकार की होती है, एक वो जो आपदा के समय जरूरी होती है सेव्टी डूरिंग डिजास्टर्स और दूसरी वो जिसकी दाइनिक जीवन में आवश्क्ता पड़ती है सेव्टी इन एवरी डे लाइफ, अगर हम दाइनिक जीवन में सेव्टी को लेकर जागरुक नहीं है उसे हासिल नहीं कर पा रहे हैं, तो फिर आपदा के दोरान इसे पाना मुश्किल हो जाता है हम सब बहुत बार रास्तों पर लिखे हुए बौर पड़ते हैं उसमें लिखा होता है सतरक्ता हटी, दुर्गतना गटी एक भूल करे नुक्सान, छीने, खुशियां और मुश्कान इतनी जल्दी न दुनिया छोड़ो, सुरक्षा से अब नाता जोड़ो सुरक्षा से न करो कोई मस्ती, वर्ना जिनगी होगी सस्ती उससे आगे उन वाक्य का हमारी जिवन में कभी कभी कोई उप्योगी नहीं होता है प्राक्रूतिक आपदाओं को अगर छोड़ दें, तो जादात दुर्गतना है हमारी कोई न कोई गल्ती का प्रणा होती है अगर हम सतर करहें, आवशक नियमों का पालन करें तो हम अपने जीवन की तो रक्षा करी सकते हैं लेकिन भहुत बड़ी दुर्गतनाओं से भी हम समाज को बचा सकते हैं कभी-कभी हमने देखा है कि वर्क प्लेस पर सेप्टी को लेकर बहुत सुत्र लिखे गए होते हैं लेकिन जब देखते हैं तो कहीं पर उसका पालन नजर नहीं आता है मेरा तो आग्रह है कि माहनगरपाली का नगरपाली का एं जिनके पास फायर ब्रिगेड होते हैं उन्होंने हपते में एक बार या महिने में एक बार अलग-अलग स्कूलों में जा करके स्कूल के बच्चों के सामने मौक ड्रिल करना चाहिए उससे दो फायदे होंगे फायर बिगेड को भी सतर्क रहने का आदत रहती है और नई पीडी को इसकी शिक्षा भी मिलती है और इसके लिए नव कोई अलग खर्चा होता है एक प्रकार से शिक्षा का ही अक्रम बन जाता है और मैं हमेशा इस बात का आगरह करता रहता हूँ जहां तक आपदाओं की बात है डिजास्टर्स की बात है तो भारत भावगोलिक और जलवायू की दृष्टी से विवित्यताओं से भरा हुआ देश है इस देश ने कई प्रकृतिक और मानव निर्वित आपदाओं जैसे रासाइने के ममुद्यों की दृष्टनाओं को जेला है आज नेशनल डिजास्टर्स मैनेजमेंट ऑठोरिटी एन एंडिये में देश में आपता प्रबंद की अगवाई कर रहा है भूकम हो, बार्ड हो, साइकलोन हो, भुस्कलन हो जैसे विभिन आपदाओं को रिस्क्यू आपरेशन हो एंडिये में तुरंद पहुंचता है उन्होंने गाइडलेंस भी जारी किये है साथ-साथ वो कैपरिसिटी बिंडिंग के लिए लगातार ट्रेनिंग के काम भी करते रहते है बार्ड, साइकलोन के खर्त्रे में होने वाले जीलों में वोलेंटेर्स के प्रस्विक्षन के लिए भी आपदा मित्र नाम की पहर की गई है प्रस्विक्षन और जागूपता का बहुत महत्वपुन रोल है आज से दो-तिन साल पहले लू, हीट वेव से प्रती वर्स हजारों लोग अपनी जान घमा देते थे इसके बाद NDA में ने हीट वेव के प्रबंदन के लिए वर्क्षोप आयोजित की लोगों में जागूपता पैदा करने के लिए अभ्यान चलाया मौसम विभाग ने सटिक पुर्वानुमान लगाए सबकी भागीदारी से एक अच्छा प्रणाम सामने आया 2017 में लू से होने वाली मोतों के संक्या अप्रत्यासित रूप से घटकर करीब करीब 220 पर आ गई इससे पता चलता है कि अगर हम सुरक्षा को प्रात्मिक्ता देते हैं हम सुरक्षा प्राप्त कर सकते हैं समाज में इस प्रकार से काम करने वाले अनगनित लोग हो सामाजिक संगरण हो जागुरुक नागरीग हो मैं उन सब की सराना करना चाहता हूँ जो कहीं पर भी आपदा हो मिनिटों के अंदर राहत और बचावकार में जूट जाते हैं और ऐसे गुमनाम हिरों की संख्या कोई कम नहीं है हमारी फायर और डिस्क्यू सर्विसिज, नेशनल डिजार्टर रिस्पॉंस फोर्सिज, ससस्त्र सेनाई, पैरामिलेटर फोर्सिज, ये भी संकड के समय पहुँचने वाले भीर बाहदूर, अपनी जान की परवा किये बना लोगों की मदर्द करते हैं एन्सीसी, स्काउट्स, लेजर संगर्धन भी इन कामों को आजकल कर भी रहे हैं, ट्रेनिंग भी कर रहे हैं पिछले दिनों हमने एक एक प्रयास ये भी शुरू किया है, जैसे दुनिया के देशों में जॉइंट मिलिटरी एकसरसाईज होती हैं, तो क्यों न दुनिया के देश डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए भी जॉइंट एकसरसाईज करें भारत ने इसको लीड किया है, बिम्स्टेक, बंगलादेश, भारत, मियामनार, सिनलंका, थाइलेन, भूटान और नेपाल, इन देशों के एक जोईंट, डिजास्टर मेंजमेट एक्सराइज भी की गई, यह अपने आप में एक पहला और बड़ा मानवी प्रगोग था, हमें एक risk conscious society बनना होगा, अपनी सांस्कृति में हम मुल्यों की रक्षा, safety of values के बारे में तो अक्सर बाते करते हैं, लेकिन हमें values of safety, सुरक्षा के मुल्यों को भी समझना होगा, हमें उसे अपने जीवन का हिस्सा बनाना होगा, हमारे सामनी जीवन में हमने देखा है, कि हम सेंक अक्ड़ों बार हवाई जहाज में आतरा करते हैं, और हवाई जहाज के अंदर air hostess प्रारम में safety के सबंद में सुचना है देती हैं, हम सबने सो बार इसको सुना होगा, लेकिन आज अगर कोई हमें हवाई जहाज में ले जाकर खड़ा करें और पूछे कि बताइए, कौन सी चीज कहां है, लाइब जेकेट कहां है, कैसे उप्योग करना चाहिए, मैं दावे से कहता हूँ, हम में से कोई नहीं बता पाएगा, मतलब यह हुआ, कि क्या जानकरी देने की व्यवस्ता थी, प्रत्यक्षि उस तरब नजर करके देखने के लिए संबर्वना थी, लेकिन हम किया नहीं क्यों, क्योंकि हम स्वभाव से कॉंशियस नहीं है, और इसलिए हमारे कान, हवाई जहाई बैटने के बाद सुनते तो है, लेकिन ये सुचना मेरे लिए है, ऐसा हम मैं से किसी को लगता ही रही है, वैसा ही जीवन के हर शेतर में हमार अनुभव है, हम यह न सोच कि सेप्टी किसी और के लिए है, अगर हम सब अपनी सेप्टी के लिए सजब हो जाए, तो समाज की सेप्टी का भाव भी अंतर नहीं होता है, मेरे पैरे देश वासियों, इस बार बजेट में स्वच्छ भारत के तहर गाउं के लिए बायो गैस के माध्यम से वेस्टू वे इनर्जी बनाने पर जोड दिया गया, इसके लिए पहल शुरू की गई और उसे नाम दिया गया गोबर धन, गेल्वनाइजिंग आर्गेनिक बायो एग्रो डिसोर्स, इस गोबर धन योजना का उदेश है, गाउं को स्वच्छ बनाना, और पशुओं के गोबर और खेतों के ठोस अपशिष्ट प्रदार्थों को कमपोस्ट और बायो गैस में परिवर्तित कर उसे धन और उर्जा जनरेट करना, भारत में मवेश्यों के आबादी लगभग 30 करोड है, और गोबर का उत्पादन प्रति दीन लगभग 30 लाग टन है, कुछ एरोपिये देश और चीन पशुओं के गोबर और अन्य जैविक अब सिष्ट का उप्योग उर्जा के उत्पादन के लिए करते हैं, लेकिन भारत में इसकी पूर्णक शमता का उप्योग नहीं हो रहा था, स्वच्च भारत मिशन, ग्रामिन के अंतरकत, अब इस दिशा में हम आगे बढ़ रहे हैं मवेशियों के गोबर, कृष्ची से निकलने वाले खच्रे, रसोई गर से निकलने वाला खच्रा, इन सब को बायोगेस आधारित, उर्जा बनाने के लिए इस्तमाल करने का लक्ष निर्धारित किया गया है गोबर धन योजना के तहट ग्रामिन भारत में किसानों, बहनों, भाईयों को प्रोसाइट किया जाएगा कि वो गोबर और कच्रे को सिर्फ वेश के रुप में नहीं, बलकि आयके स्रोत के रुप में देखे गोबर धन योजना से ग्रामिन छेत्रों को कई लाब मिलेंगे गाउं को स्वच्छ रखने में मदद मिलेगी पशू आरोग्य बहतर होगा और उत्पादक्ता बढ़ेगी बायोगेस से खाना पकाने और लाइटिंग के लिए उर्जा के मामले में आत्म निर्भरता बढ़ेगी किसानों एवं पसूपालों को आवदनी बढ़ाने में मदद मिलेगी वेस कलेक्शन, ट्रांस्पोर्टेशन, बायोगेस की विक्री आदी के लिए नई नोकरियों के आवसर मिलेंगे गोबर्दन योजना की सुचारू व्यवस्ता के लिए एक ऑनलाइन ट्रेडिंग प्रेटफॉर्म भी बनाया जाएगा जो किसानों को खरीदारों से कनेक करेगा ताकि किसानों को गोबर और अगरिकल्चर वेस का सही दाम मिल सके मैं उद्धमियों, विशेश रुपसे ग्रामिट भारत में रह रही अपनी बेहनों से अग्रह करता हूँ कि आप आगे आए, सेल्फ हेल्प गुरूप बनाकर, सहकारी समित्या बनाकर इस अवसर का पुरा लाब उठाए मैं आपको आमंत्रित करता हूँ, क्लीन एनरजी एन ग्रीन जॉब्स के इस आंदोलन के भागेदार बने अपने गाउं में देश्ट को वेल्थ में परिवर्तन करने और गोबर से गोबर धन बनाने की दिशा में पहल करें मेरे प्यारे देश्वासियों आज तक हम मिजीक फेस्टिवल, फूड फेस्टिवल, फिल्म फेस्टिवल नजाने कितने कितने परकार के फेस्टिवल के बारे में सुनते आए हैं लेकिन 36 गड़के राइपूर ने एक अनूठा प्रयास करते हुए राज का पहला कच्रा महोसव आयोजित किया गया। राइपूर नगर निगम द्वारा आयोजित इस महोसव के पीछे जो उदेश था वह था स्वच्चता को लेकर जागरुकता। शहर के वेश का creatively यूज करना और garbage को reuse करने के विविन तरीकों के बारे में जागरुकता पैदा करना। इस महोसव के दवरान तरह तरह की activity हुई जिसमें छात्रों से लेकर बड़ों तक हर कोई शामिल हुआ। कचरे का उपयोग करके अलग-अलग तरह की कलाकृतिया बनाई गई। बेस्ट मैनेजमेंट के सभी पहलूँ पर लोगों को सिक्षित करने के लिए वर्क्शॉप आयोजित किये गए। स्वच्चता के theme पर music performance हुई, artwork बनाए गए। राइपूर से प्रेरित होकर अन्य जिलों में भी अलग-अलग तरह के कच्रा उत्सव हुए। हर किसी ने अपनी अपनी तरब से पहल करते हुए स्वच्चता को लेकर innovative ideas शेर किये। चर्चाएं की कविता पाठ हुए। स्वच्चता को लेकर एक उत्सव सा माहोल तैयार हो गया। खासकर स्कूली बच्चों ने जिस तरह बढ़ चड़ करके भाग लिया वह अध्भूत था। बेस्ट मैनेजमेंट और स्वच्चता के महत्व को जिस अभिनव तरीके से इस महोत्सव में प्रदर्शित किया गया। इसके लिए राइपूर नगर निगम, पूरे छतिजगर की जनता और वहां की सरकार और प्रशासन को मैं धेरों बधाईया देता हूँ। हर वर्ष आठ मार्ज को अंतरराष्ट्य महला दिवस मनाये जाता है। देश और दुनिया में कई सारे कारकम होते हैं। इस दिन देश में नारी शक्ति पुरसकार से ऐसे महलाओं को सतकार भी किया जाता है। जिनोंने बीते दिनों में भिन भिन अक्षेत्रों में अनुकरणिये कार्य किया हो। आज देश विमेन डेवलोप्मेंट से आगे विमेन लेट डेवलोप्मेंट के और बढ़ रहा है। आज हम महला विकास से आगे महला के नेत्रुतों में विकास की बात कर रहे हैं। इस अवसर पर मुझे स्वामी विवेकनन के वचनियाद आते हैं। उन्होंने कहा था, the idea of perfect womanhood is perfect independence। सवासो वर्स पहले स्वामी जी का यह विचार भारतिय संस्क्रूति में नारीश शक्ति के चिंतन को व्यक्त करता है। आज सामाजिक आर्थिक जीवन के हर क्षेत्र में बहिलाओं की बराबरी की भागिदारी सुनिश्चित करना यह हम सब का करतव्य हैं, यह हम सब की जिम्मेवारी हैं। हम उस परंपरा का हिस्सा हैं जहां पुरुषों की पहचान नारियों से होती थी। यशोदा नंदन, कवशल्या नंदन, गांधारी पुत्रा यही पहचान होती थी किसी बेटे की। आज हमारी नारिय शक्ति ने अपने कारियों से आत्म बल और आत्म विश्वास का परिचे दिया है। स्वयम को आत्म निर्फर बनाया है। उन्होंने खुद को तो आगे बढ़ाया ही है। साथ ही देश और समाज को भी आगे बढ़ाने।